चैलेंजेस तो कई देख लिए, मैं तुम्हें एक पक्की चुनौती देता हूं। क्या तुम अगले 10 दिन के लिए वीर्य बचा सकते हो? अगर हां तो आगे का वीडियो सिर्फ तुम्हारे लिए है। हां, मुझे पता है, जब तुम उस ख्वाब में होते हो जहां अश्लीलता की सारी हदें पार हो जाती है, बड़े रंगीन ख्वाब तुम्हें दिखते हैं, तुम्हारी आंखों के सामने हवस की सारी सीमाएं पार हो रही होती है। लेकिन मेरे दोस्त, यही वो समय होता है जब एक इंसान बर्बाद होना शुरू होता है। हस्तमैथुन करने में जितना मजा आता है, पर इसकी भरपाई 10 गुना कीमत देकर चुकानी पड़ती है। ब्रह्मचारी इंसान में और एक मुठल में क्या फर्क है, क्या तुम जानते हो? एक ब्रह्मचारी का वीर्य उसे इतना ताकतवर बना देगा कि उसके अंदर यह ताकत भी आ जाएगी कि कैसे वो अपने हवस के इरादों को काबू कर सके, जबकि ठीक इसी तरह से एक मुठल जिंदगी भर सिर्फ इन्हीं ख्यालों से मार खाता रहेगा। हवस भरी जिंदगी जीना आसान नहीं, खुद की जिंदगी भी नर्क लगने लगती है। 5 ऐसी ताकतें, ऐसी खूबियां, ऐसी खासियत जो एक आम मर्द में तुम्हें बिल्कुल नहीं मिलेंगी। सिर्फ 10 दिन वीर्य बचा लो, जिंदगी बदल। चलो शुरू करते हैं। पहली ताकत, मानसिक सुख। जीवन का अगर कोई सबसे बड़ा सुख हो सकता है तो वो होता है मानसिक सुख। उन खुशियों का कोई फायदा नहीं जो अगर हमें शारीरिक रूप से मिले। वीर्य नाश करने से मानसिक कमजोरी पैदा होती है, जिससे इंसान का धीरे-धीरे बहुत सारी चीजों से इंटरेस्ट खत्म होने लगता है। ऐसे में आप उस 2 पल के मजे के लिए जीवन भर का सुख भूल जाते हो। अगले 10 दिन के लिए अगर आप वीर्य बचा लेते हो तो आप देख पाएंगे कि आपका दिमाग कितना ज्यादा सुकून में होगा। दिमाग में एक क्लैरिटी आ जाएगी और मुश्किल समय में भी आप दिमाग को शांत रख पाएंगे। अगर अगले 10 दिन के लिए भी आप वीर्य बचा लेते हैं तो आपको गजब की मानसिक शांति का अनुभव होगा। दूसरी ताकत, शारीरिक ताकत। कहते हैं 40 दिन के भोजन से एक बूंद वीर्य बनता है, यानी वीर्यनाश करने के बाद लगभग 6 महीना आपको उचित भोजन करना पड़ेगा उसको रिकवर करने के लिए। इस बीच हस्तमैथुन तो आप फिर भी करेंगे और बाद में कहेंगे कि बॉडी में जान नहीं लगती, जिम तो हम बहुत जाते हैं लेकिन बॉडी ही नहीं बनती। अगर ऐसी चीजें आपके साथ हो रही हैं और अगर आप अपना शरीर बनाना चाहते हैं तो अगले 10 दिन तक वीर्य बचा लीजिए। इसके बाद आप खुद अपने शरीर में एक अलग ऊर्जा महसूस करेंगे, शरीर में ताकत का बढ़ावा होगा और जल्दी थकना जैसी चीजें नहीं होगी। तीसरी ताकत, high testosterone level. High testosterone से क्या होता है? हाई टेस्टोस्टेरोन से आपकी बॉडी ग्रोथ जल्दी होती है, चेहरे पर गजब का तेज आता है, आप खूबसूरत और ज्यादा मर्दाना दिखते हैं। जिन्हें दाढ़ी नहीं आती या जिनका चेहरा बहुत डल बना रहता है, वो उसी वजह से रहता है क्योंकि उनका टेस्टोस्टेरोन लेवल लो है।
अगर आप एक हाई टेस्टोस्टेरोन लेवल चाहते हैं तो आपको वीर्यनाश तुरंत रोकना पड़ेगा। हाई टेस्टोस्टेरोन लेवल के साथ जिंदगी जीना बहुत मजेदार होगा, ये आप खुद देख पाएंगे। चौथी ताकत बेटर फोकस। जिन भी स्टूडेंट्स या एडल्ट्स को यह शिकायत रहती है कि वो बहुत ज्यादा समय तक किसी काम को करने के लिए नहीं बैठ पाते, अगर स्टूडेंट्स है तो उनका पढ़ाई में मन नहीं लगता या फिर जो जॉब में है उनका परफॉर्मेंस खराब होता जा रहा है, तो इसकी बहुत बड़ी वजह है कि आपका फोकस बिगड़ चुका है। पॉर्न, हस्तमैथुन जैसी चीजें तो बेशक एक इंसान का फोकस खत्म कर देती है। अगले 10 दिन के लिए अगर आप वीर्य बचा लेते हो, आप देख पाओगे आपका फोकस कितना तगड़ा हो चुका होगा। ये फोकस आपको हर जगह हर बार आपकी हेल्प करेगा। पांचवी ताकत टर्मिनेट गिल्ट। एक तरह का मलाल है जो मेरे ख्याल से हम में से हर किसी को कभी ना कभी रह ही जाता है। एक गिल्ट, एक अफसोस, हस्तमैथुन नहीं करने से आपका वो अफसोस खत्म होगा। आपको कभी भी निराशा जैसा महसूस नहीं होगा। सेक्स जैसे विचार इंसान को बेशक 15 मिनट का सुख जरूर देते हैं, लेकिन बदले में अगले 1-2 घंटे के लिए शर्मिंदा करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप इस तरह से शर्मिंदा नहीं होना चाहते हो और अगर आप चाहते हो कि आप एक गिल्ट फ्री लाइफ जियो, आखिर में बस एक ही बात कहूंगा, क्या फायदा एक खोखली जिंदगी जीकर। जिंदगी ऐसी जियो कि खुद जिंदगी को भी फक्र हो कि तुमने उसे जिया है। अगर आपको ये 10 दिन का चैलेंज एक्सेप्ट है तो कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। मैं आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। जय श्री राम।